हम गवर्नर साहब से Himalaya Niti Abhiyan का सब प्रदेश के जन संगठनों का एक प्रतिनिधिमंडल मिला और हमने उनसे मांग की कि ये जो आपदा इस वक्त हिमाचल प्रदेश में आई है, त्रासदी हुई है, इसमें इतना नुकसान हुआ है जिसका हम स्टेट रेवेन्यूज और एक्सचेकर की वजह से उसकी भरपाई नहीं कर सकते। सेंटर को इसको जो राष्ट्रीय आपदा घोषित की जानी चाहिए। एक दूसरा, हम पहले हम मानते हैं और ये सरकार भी मान रही है अब कि ये मैन मेड डिजास्टर है, ये सिर्फ बारिश का वजह से नहीं, उसकी वजह है कि हमने गलत तरीके से बांधों का निर्माण, खासकर नेशनल हाईवे और फोर लेन का निर्माण किया। हमने रूरल रोड्स में भी बहुत सारी अनियमितताएं बरती, इनको रोकना चाहिए। तीसरा है कि आज हम जंगलों की कटाई को भी एक सवाल बनाना चाहते हैं। अस्सी के बाद सरकारी जंगल काट, सरकार की तरफ से जंगल काटना बंद हुए, परंतु उसके बाद डैमों ने, सड़कों ने और दूसरे निर्माण ने जंगलों की भारी तबाही की और उसका परिणाम है आज हम भुगत रहे हैं इस डिजास्टर को। और Shimla के संदर्भ में फिर से मैं कहना चाहूँगा कि Shimla का जो ये इन्होंने दो हज़ार इकतालीस विकास योजना बना रखी है, उसको उसकी जो सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट ने अपील कर रखी है उसको तुरंत वापस लें और इसको रद्द किया जाना चाहिए। यही सवालों पर हम मुख्यमंत्री से भी बात करेंगे कि वो केंद्र सरकार से एक तो अभी इमीडिएट ये कहे कि हम जो लोग जिनके घर गिरे हैं, जंगल गए, खेत गए हैं, बगीचे गए हैं, उनको वन भूमि में जगह दी जाए। इसके लिए वो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट में एग्जेम्पशन के लिए स्टेट गवर्नमेंट अप्लाई करे और केंद्र से बात करे। दूसरा कि राष्ट्रीय आपदा घोषित करने की हालांकि उन्होंने किया है, और फिर से सवाल उठाएं। और उसके बाद जो हिमाचल प्रदेश में आगे विकास होना है, it is duty of state government now. मैं सुक्खू जी से भी कहूंगा इसके बाद कि ये इंश्योर करें कि अनियमितताएं ना बरती जाएं और बड़ा चौड़ाकरण सड़क का ना किया जाए, मक डंपिंग प्रॉपर हो, बड़े निर्माण पर रोक हो, बांधों पर रोक हो और गांव-गांव में अलग-अलग इलाकों का अलग-अलग अध्ययन करके, जियोफिजिकल स्टडीज करके वहां पर निर्माण की नीति निर्धारित की जानी चाहिए, जिसमें वहां के लोगों को भी शामिल किया जाना चाहिए। निश्चित तौर पर सब पर होना चाहिए, परंतु ग्रॉसली वायलेशन NHAI और डैम मैनेजमेंट की हुई है। डैम मैनेजमेंट की लोगों ने जिस तरह से बांध खोले, जिसको गवर्नमेंट की रिपोर्ट में भी माना गया, वो अति भयानक था। एकदम से बिना अलर्ट दिए समाज को बड़े क्षेत्र को तबाह किया। और NHAI के जो एनक्रोचमेंट जो हुआ है ब्यास में, जिसमें उन्होंने माना है कि पाँच मीटर तक NHAI ब्यास के अंदर गया, भाई कौन जिम्मेवार है? ये अधिकारी जिम्मेवार होंगे ही ना, और इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और मुझे कहना पड़ रहा है कि हिमाचल सरकार ने पहले तो कहा था कि हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, आज क्यों नहीं हो रही? मैं सवाल फिर उठा रहा हूं, मैं फिर सवाल उठा रहा हूं। डैमेज सूट फाइल करने चाहिए जिन लोगों का नुकसान हुआ है। सैंज बाजार उड़ा, बिल्कुल वहां हाइडल प्रोजेक्ट के खिलाफ, खासकर सतलुज जल निगम के खिलाफ जो है डैमेज सूट फ़ाइल होने चाहिए क्या नाम है एनटीपीसी के खिलाफ एनएचपीसी के खिलाफ होने चाहिए, फोर लेन के खिलाफ होने चाहिए, ये ज़रूरी होना चाहिए।